तो हम भी अपने आपको देखें एक है जानना दूसरी स्टेज है मानना और तीसरी स्टेज है मान करके चलना तो तीनों में से हमारी स्टेज क्या है मानने तक है जानने तक है यह चलने तक है क्योंकि प्रैक्टिकल मालूम पड़ता है चलन और चहरे से यह दर्पन है किसको भी पहचानना है तो आप किस दर्पन से जान सकते है यह कैसा है क्या है अपने आपको भी और दूसरे को भी चहरे और चलन से तो शुरू शुरू में बाबा ने सुनाया था कि कोई आप से पूछे कि आपका हाल चल क्या है कोई भी किसे मिलता है तो यही पूछता है न क्या हाल है क्या चाल है तो अगर कोई पूछे आप से कि आपका हाल चाल क्या है तो आप क्या बताएंगे हमारा हाल क्या है खुश हाल खुश हाल है तो सभी खुश हाल है और बाबा कभी भी याद प्यार देता है ना अविक बाबा तो एक शब्द बहुत यूज़ करता है वो शब्द है सदा तो सदा हमारा खुश खुश हाल है और चाल पुछते है तो फिर्ष्टे की चाल तो ये भी चलन और चेहरे से पता पड़ता है ना बनित कि आप झाल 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 झाल